Hello guys, मैं हूं आपका दोस्त विकास और मैं आपके लिए लेके आया Share market का बेसिक फंडामेंटल टेक्निकल कोर्स आपके इस channel में जिसका नाम है Stoksupport. आज की इस video में हम देखने वाले हैं IPO का परफॉर्मेंस। 2020 तो ख़त्म हो गया, लेकिन हमारे लिए कुछ मेमोरी छोड़ के गया है, कुछ IPO छोड़ के गया है। उस IPO का हम आज overview देखने वाले हैं। कुछ IPO में हमको गेंस मिला है, मतलब प्रॉफिट मिला है, और कुछ में लॉसेस मिला है। तो कौन से कौन से IPO में को क्या हुआ है वो हम देखने वाले हैं इस video में। आप स्क्रीन पे देख रहे हो, इसमें लिखा है from SBI cards to Mrs Bector's food, here are all the IPO listing day gains and losses in 2020। इस साल में SBI card से मिसेस बेक्टर्स फूड IPO तक जितने भी IPO आए हैं उसका हम आज overviews देखने वाले हैं। तो चलिए तो चलिए शुरू करते हैं वन बाय वन। पहला IPO आया था SBI cards and payment services. वो IPO आया था 16 मार्च को, 16 मार्च को IPO आया था। इसकी इशू प्राइस थी 755, 755 उसकी इशू प्राइस थी। And listing day close, listing day day के दिन क्लोज हुआ था 683.2। जब शेयर लिस्ट हुआ था on the listing day, listing day के दिन शेयर की क्लोजिंग प्राइस थी 683.2। और जो लिस्टिंग डे लॉस हुआ था SBI card में हमको लॉस मिला था, इन्वेस्टर को लॉस मिला था। यहाँ पे लिस्टिंग गेन नहीं मिला था, इन्वेस्टर को लिस्टिंग लॉस मिला था। लॉस था 9.51% का लॉस इन्वेस्टर के मिला था। कुछ महीने तक शेयर डाउन में ही चलता रहा, लिस्टिंग इशू प्राइस के डाउन में ही चलता रहा। उसके बाद शेयर में उछाल आई, फिर बाद में जाके शेयर में प्रॉफिट बन, बनना चालू हो गया। दूसरा IPO है रोसरी बायोटेक। रोसरी बायोटेक का IPO आया था। IPO और जो लिस्टिंग डेट थी वो थी 23, 23 जुलाई उसकी लिस्टिंग डेट थी और इशू प्राइस थी 425 रुपये की इशू प्राइस थी। लिस्टिंग डे जो क्लोज हुआ था, लिस्टिंग डे के दिन शेयर की जो क्लोजिंग प्राइस थी वो थी 742.35 उसकी लिस्टिंग डे क्लोजिंग प्राइस थी। और लिस्टिंग गेंस जो मिला था वो रोसरी बायोटेक पे जो लिस्टिंग गेंस मिला था वो तो बहुत ही मस्त गेन मिला था, वो था 74.67% का लिस्टिंग गेन इन्वेस्टर को मिला था। मतलब इन्वेस्टर ने अराउंड 75% का प्रॉफिट लिस्टिंग गेन में कमा लिया था। उसके बाद दूसरा IPO है, तीसरा IPO यहाँ पे माइंड स्पेस बिजनेस पार्क का IPO 2020 में आया था और जो लिस्टिंग थी, लिस्टिंग जो लिस्टिंग की डेट थी वो थी सेवन्थ अगस्त, सेवन्थ अगस्त, अगस्त महीने के सेवन्थ में यहाँ पे शेयर लिस्ट हुआ था। और जो इशू प्राइस थी वो थी 275, 275 इसकी इशू प्राइस थी, यानी कि कंपनी ने शेयर इशू किया था 275 पे। और जो लिस्टिंग डे के दिन जो क्लोजिंग हुई थी वो थी 303.87, 303.87। जब लिस्टिंग डे के दिन जब मार्केट बंद हुआ था, जब मार्केट बंद होने के बाद जो लिस्टिंग डे क्लोज हुआ था वो था 303.87। और जो लिस्टिंग गेन मिला था वो ज़्यादा नहीं मिला, लेकिन लिस्टिंग गेन लिस्टिंग के दिन मिला था वो था 10.5% का गेन इन्वेस्टर को मिला था। यहाँ पे हम परसेंटेज में देख रहे हैं 10.5% का गेन इन्वेस्टर को मिला था। उसके बाद आया था हैप्पीएस्ट माइंड का IPO आया था, हैप्पीएस्ट माइंड्स टेक्नोलॉजी का, बहुत ही अच्छी कंपनी है और इसने तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है मार्केट में। लिस्टिंग ऑन सितंबर 17, 17 सितंबर को शेयर की लिस्टिंग हुई थी। और जो इशू प्राइस थी, यानी कि कंपनी जो शेयर इशू किया था उसकी इशू प्राइस थी 166, इशू प्राइस बहुत कम थी। और जो लिस्टिंग डे क्लोज हुआ था, लिस्टिंग डे जब शेयर लिस्ट हुआ था उस, उस डे पे जो क्लोजिंग हुई थी शेयर की वो थ्री, थ्री सेवेंटी वन रुपीज़ की क्लोजिंग हुई थी। मतलब यहाँ पे हम अगर हम लिस्टिंग डे के दिन अगर हम यहाँ पे लिस्टिंग गेन्स निकालते हैं तो वो है 123.49%, मतलब बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कंपनी का इसमें हुआ है। लिस्टिंग गेन बहुत ही मस्त मिला है इन्वेस्टर को, इन्वेस्टर ने 100% के ऊपर गेन्स प्रॉफिट कमाया है इस शेयर में। हैप्पीएस्ट माइंड ने तो बहुत ही अच्छा परफॉर्म दिया है इन्वेस्टर को। किसी ने अगर समझो कि 15,000 लगा है तो यहाँ पे इन्वेस्टर को सत्रह अठारह हज़ार रुपये तक भी मिला है। उसके बाद जो आया था वो था रूट मोबाइल। रूट मोबाइल की लिस्टिंग हुई थी 21 सितंबर, 21 सितंबर को इसकी लिस्टिंग हुई थी। और जो इशू प्राइस थी वो थी 350 रुपीज़ पर शेयर इसकी इशू प्राइस थी। और जो लिस्टिंग डे क्लोज हुआ था, जब शेयर जब लिस्ट हुआ था, लिस्ट होने के दिन जिस उसकी जो क्लोजिंग हुई थी वो थी 651.1 रुपीज़। और जो लिस्टिंग गेन्स जो, जो शेयर पे मिला है, लिस्टिंग गेन भी बहुत अच्छा मिला है, क्योंकि यहाँ पे हम देखेंगे परसेंटेज में, परसेंटेज में है यहाँ पे 86.03% लिस्टिंग गेन शेयर पे मिला है। रूट मोबाइल का IPO जब लिस्ट हुआ था उस लिस्टिंग गेन जो मिला था यहाँ पे 6.03% का गेन्स यहाँ पे मिला है। उसके बाद जब शेयर लिस्ट हुआ था उसके बाद रूट मोबाइल का IPO का शेयर ऐसे भागा कि इन्वेस्टर ने यहाँ पे बहुत पैसा कमा लिया है। उसके बाद जो IPO आया है वो था कैम्स का, कैम्स का IPO आया था इसमें, और जो लिस्टिंग डेट थी उसकी थी फर्स्ट अक्टूबर को ये IPO लिस्ट हुआ था, और जो इशू प्राइस थी वो थी 1230 इसकी इशू प्राइस थी। इशू प्राइस बहुत हाई थी, बहुत ज़्यादा थी इसमें। और जो लिस्टिंग डे के दिन जो क्लोजिंग हुई थी वो थी चौदह सौ एक का इसकी जो लिस्टिंग क्लो, क्लोजिंग हुई थी। और जो लिस्टिंग डे गेन्स जो अगर हम गेन्स देखते हैं तो यहाँ पे लॉस नहीं हुआ है, इन्वेस्टर को प्रॉफिट ही हुआ है, लेकिन वो जो गेन्स है वो है 13.95% का गेन्स यहाँ पे इन्वेस्टर को मिला है। उसके बाद IPO आया था केमकॉन स्पेशलिटी केमिकल्स का IPO आया था, ये भी एक अच्छा परफॉर्म करके गया है मार्केट में और अच्छा इन्वेस्टर को अच्छे एक अच्छा रिटर्न भी दे के गया है। लिस्टिंग ऑन अक्टूबर फर्स्ट, फर्स्ट अक्टूबर को ही इसका लिस्टिंग हुई थी और जो इशू प्राइस थी, इशू प्राइस यहाँ पे पर शेयर थ्री फोर्टी रुपीज़ पर शेयर इशू प्राइस थी। और जो लिस्टिंग डे क्लोज जो हुआ था शेयर, जब लिस्टिंग डे के दिन जो उसकी क्लोजिंग बनी थी वो थी 584.8 रुपीज़ पर शेयर उसकी क्लोजिंग हुई थी। और जो लिस्टिंग गेन्स यहाँ पे देखो 72% का लिस्टिंग गेन इन्वेस्टर को मिला है, मतलब लिस्ट होने के बाद इन्वेस्टर को 70% का लिस्टिंग गेन मिला है। उसके बाद आया था एंजल ब्रोकिंग। एंजल ब्रोकिंग की लिस्टिंग हुई थी 5 अक्टूबर को, फिफ्थ अक्टूबर को लिस्टिंग हुई थी शेयर की, और इशू प्राइस थी थ्री जीरो सिक्स, तीन सौ छः रुपीज़ की इशू प्राइस पर शेयर इशू प्राइस थी। और जो लिस्टिंग डे क्लोज, क्लोजिंग उसमें वो थी 275.85 उसकी लिस्टिंग डे क्लोजिंग थी। और जो लिस्टिंग गेन नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे लिस्टिंग लॉस है, वो लॉस है 9.85% का लॉस IPO पे, एंजल ब्रोकिंग के IPO पे मिला है। यहाँ पे लॉस हुआ था, प्रॉफिट नहीं हुआ था, लॉस हुआ था। उसके बाद आया था यूटीआई एसेट मैनेजमेंट कंपनी का, यूटीआई एएमसी का IPO आया था, एक म्यूचुअल फंड कंपनी है। और जो लिस्टिंग हुई थी वो थी, लिस्टिंग डेट जो थी लिस्टिंग ऑन सेकंड ट्वेल्थ अक्टूबर, बारह अक्टूबर को इसकी लिस्टिंग हुई थी। और जो इश्यू प्राइस थी वो थी फाइव फिफ्टी फोर उसकी इशू प्राइस थी। और जो लिस्टिंग डे की close, listing day close closing थी, लिस्टिंग डे के दिन जो क्लोजिंग हुई थी वो थी 476.6 उसकी क्लोजिंग हुई थी। यहाँ पे इन्वेस्टर को प्रॉफिट नहीं मिला था, गेन्स नहीं मिला था, इसमें भी लॉस मिला था। लॉस जो मिला था वो था 13.97%, तेरह पॉइंट सत्तानवे परसेंट का लॉस इन्वेस्टर को मिला था। उसके बाद जो IPO आया था वो था मैज़गॉन डॉक शिप बिल्डर्स का IPO था। एक गवर्नमेंट कंपनी है, गवर्नमेंट अंडरटेकिंग कंपनी है। और इसकी जो लिस्टिंग हुई थी वो हुई थी 12 अक्टूबर को इसकी लिस्टिंग हुई थी। और जो इशू प्राइस थी, इशू प्राइस कम थी, इसकी इशू प्राइस थी 145 इसकी इशू प्राइस थी। और लिस्टिंग डे क्लोजिंग हुई थी उस पर 173 पे उसकी क्लोजिंग हुई थी। यहाँ पे इन्वेस्टर को गेंस मिला है, जो गेंस है वो है 19.31% का यहाँ पे इन्वेस्टर को गेंस मिला है। उसके बाद IPO आया था लिखिता इंफ्रास्ट्रक्चर का IPO आया था, लिखिता इंफ्रास्ट्रक्चर का IPO आया था। और जो इसकी लिस्टिंग डेट थी 15 अक्टूबर, फिफ्टींथ अक्टूबर उसकी लिस्टिंग डेट थी। और इशू प्राइस थी 120 रुपीज़ पर शेयर। और लिस्टिंग डे क्लोजिंग हुई थी 136.6 उसकी लिस्टिंग डे क्लोजिंग थी। और लिस्टिंग गेन्स जो इसमें मिला है वो है 13.83% का लिस्टिंग गेन मिला है। उसके बाद IPO था इक्विटा स्मॉल फाइनेंस बैंक का IPO था, इक्विटा स्मॉल फाइनेंस बैंक का IPO आया था। उसकी जो लिस्टिंग हुई थी वो थी सेकेंड नवंबर लिस्ट को, इस सेकेंड नवंबर 2020 को 2 नवंबर 2020 में इसकी लिस्टिंग हुई थी। और जो इशू प्राइस थी वो थी बहुत कम थी, 33 रुपीज़ पर शेयर उसकी लिस्टिंग प्राइस थी। और जो लिस्टिंग डे क्लोज जो हुआ है वो है 32.75, मतलब इशू प्राइस थी 33 और जो लिस्टिंग, अ, क्लोजिंग है वो थी 32.75। मतलब यहाँ पे इन्वेस्टर को लॉस हुआ है, गेन नहीं मिला है, लॉस हुआ है। वो लॉस बहुत कम है, 0.76% का लॉस इन्वेस्टर को मिला है। उसके बाद आया था ग्लैंड फार्मा, फार्मा कंपनी का एक IPO आया था ग्लैंड फार्मा का। उसकी लिस्टिंग हुई थी 20 नवंबर को लिस्टिंग हुई थी। और जो इश्यू प्राइस थी वो थी वो थी पंद्रह सौ रुपये पर शेयर, 1500 उसकी इशू प्राइस थी। और जो लिस्टिंग डे के दिन क्लोजिंग हुई थी वो हुई थी अठारह सौ बीस पॉइंट पैंतालीस उसकी क्लोजिंग हुई थी। और जो listing day gains, listing day के दिन गेन्स इन्वेस्टर को यहाँ पे इन्वेस्टर को गेन्स मिला है वो है 21.36 इन्वेस्टर को यहाँ पे गेन्स मिला है। उसके बाद एक IPO आया था, बर्गर किंग इंडिया का IPO आया था, उसका, उसकी जो लिस्टिंग हुई थी वो थी 14 दिसंबर को लिस्टिंग हुई थी और जो इशू प्राइस थी वो थी 60 और कंपनी ने इन्वेस्टर को बहुत ही अच्छा रिटर्न इस IPO में दिया है। और लिस्टिंग डे क्लोजिंग अगर हम देखते हैं तो 138.4 की क्लोजिंग हुई थी, मतलब लिस्टिंग डे गेन्स है यहाँ पे 130.67% का इन्वेस्टर को रिटर्न मिला है। मतलब 100% के ऊपर इन्वेस्टर ने यहाँ पे कमाए हैं। किसी ने 15,000 रुपये लगाए हैं तो उनको 20-21 हज़ार रुपये तक का रिटर्न कंपनी ने दिया है। मतलब IPO में बहुत ही ज़बरदस्त पैसा कमा लिया है लोगों ने। उसके बाद एक IPO आया था, इसने भी, इसमें भी इन्वेस्टर ने एक अच्छा रिटर्न कमाया है। उस IPO का नाम अगर है तो वो है Mrs Bectors food specialities IPO का नाम है। ये भी मस्त मार्केट में चला है। और जो इसकी लिस्टिंग डे है 24 दिसंबर को ये शेयर लिस्ट हुआ है। इशू प्राइस है उसकी 288 पर शेयर और जो लिस्टिंग डे क्लोजिंग है 595.55 उसकी क्लोजिंग है। अगर हम लिस्टिंग गेन्स देखते हैं तो लॉस नहीं हुआ है, गेन्स हुआ है और गेन्स भी इतना अच्छा गेन्स है कि 100% के ऊपर शेयर को इन्वेस्टर को गेन्स मिला है। 106.79%, 100% के ऊपर इन्वेस्टर ने यहाँ पे कमा लिए हैं। तो ये थी 2020 में जितने भी IPO आए हैं उस पे एक ओवरव्यू, एक नज़र हमने यहाँ पे डाली है किस शेयर में, किस IPO में, किस शेयर में गेन्स मिला है और किस में लॉस मिला है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं कि मैक्सिमम IPO में इन्वेस्टर को गेन्स मिला है, लॉस बहुत ही कम मिला है। और अगर किसी, किसी IPO में लॉस भी इन्वेस्टर को मिला है, लिस्टिंग डे के दिन लॉस मिला है, लेकिन कुछ महीने में, एक दो महीने में वो शेयर में उछाल आई है और जो इन्वेस्टर के जो पैसे फंसे हुए थे वो कवर हो गए कुछ महीनों में।
तो अगर हम ये पूरा वीडियो देखने के बाद अगर हम कुछ सोचते हैं तो इन्वेस्टर को IPO में प्रॉफिट मिलता है। कोई beginners है तो IPO में ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे लॉस भी अगर होता है तो होल्ड करके रखिए। एक दो महीना अगर हम होल्ड करके रखते हैं तो हमारा जो पैसा फंसा हुआ है वो निकल जाएगा और इसमें हम रिटर्न भी कमा सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। अगर ये वीडियो देख के और या फिर पिछले किसी भी कोई भी वीडियो देख के किसी को कुछ डाउट है तो आप आपका डाउट नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर चैनल पे कोई नया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में बेल आइकन दिया उसको प्रेस कीजिए। और किसी को कुछ डाउट होता है आप आपका डाउट नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर मेरे इंस्टाग्राम पेज पे भी उधर मैसेज करके मुझे डाउट पूछ सकते हैं। तब तक के लिए thank you so much and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।